नमस्कार दोस्तों, आप सभी का मोस्ट वेलकम है हमारे इस चैनल पर। प्रिय दर्शकों, मैं हूं Astrologer Sunil Shastri और आप देख रहे हैं ज्योतिष से जुड़ी कुछ स्पेशल एडिशनल बातें। प्रिय दर्शकों, हम आज इस वीडियो में बात करेंगे लग्न कुंडली के 12th house में, बारहवें घर में, जी हाँ, sun in 12th house. तो वहां पर बारहवें घर में बैठ करके सूर्य क्या किस तरह का फल देगा और क्या शुभ फल देगा, क्या अशुभ फल दे सकता है, उसके बारे में हम जानकारी लेंगे आज इस वीडियो के माध्यम से। सो दोस्तों, स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ हमारे इस चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए यदि आपने नहीं किया है तो, और बेल आइकन के बटन को भी प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा ताकि आने वाली जो भी वीडियोस हैं उनकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच पाए सबसे पहले। सो दोस्तों, आइए स्टार्ट करते हैं इस पॉइंट को।
श्री राम जय राम जय जय राम जय राम।
दोस्तों, आइए जानते हैं शास्त्र की नज़र से शास्त्र क्या इंस्ट्रक्शन देता है, क्या इंडिकेट करता है कि किस प्रकार जब सूर्य दोस्तों कुंडली के, लग्न कुंडली के बारहवें घर में, 12th house में जब बैठ जाता है सूर्य, तो वहां पर क्या शुभ और क्या अशुभता दे सकता है जीवन में, इसके बारे में हम जानते हैं। सो दोस्तों, शास्त्र क्या कहता है? जड़मति रति कामी चान्ययोषिद विलासी विहग गण विधाती दुष्ट चेता कुमूर्ति नरपति धन युक्तो द्वादशस्ते दिनेशे कथक जन विरोधी जंघ रोगी कृशांगः। दर्शकों, द्वादश भाव में, बारहवें घर में जब सूर्य हो तो शास्त्र कहता है ऐसे व्यक्तियों के जीवन में, यानी कि जीवन में ऐसे व्यक्ति अपनी बुद्धि का प्रयोग कम करते हैं, यानी कि मंद बुद्धि कह सकते हैं, क्योंकि अपने बुद्धि का ये अच्छे तरीके से प्रयोग नहीं करते। लेकिन सूर्य के ट्वेल्थ होने पर ऐसे व्यक्ति बुद्धिमान जरूर होते हैं, यानी कि बहुत माइंडेड होते हैं और बहुत सारे कामों को जानने वाले व्यक्ति होते हैं। लेकिन दोस्तों, अपने जीवन में बहुत सारे कामों को जानते हैं, लेकिन किसी काम में भी पूरी तरीके से एक्सपर्ट नहीं होते, जिसके कारण जो है इनको काफ़ी परेशानियां धन कमाने से संबंधित और नाम कमाने से संबंधित विशेष रूप से हो सकती हैं। सो दोस्तों, ऐसे व्यक्तियों को अपनी बुद्धि का अच्छी तरीके से प्रयोग करना चाहिए, मन की नहीं सुननी चाहिए, दिल की नहीं सुननी चाहिए, सिर्फ बुद्धि से यदि काम ले ऐसे व्यक्ति तो जीवन में बहुत अच्छी प्रोग्रेस पा सकते हैं। दोस्तों, काम के प्रति यानी कि यदि कोई पुरुष है उसकी कुंडली में 12th house में सूर्य बैठा है या स्त्री के 12th house में सूर्य बैठा है, तो ऐसे व्यक्ति जो हैं जिनके 12th house में सूर्य बैठा है, तो ये शारीरिक कामना यानी कि विषय भोग वासना आ, किसी स्त्री के प्रति या फिर पुरुष के प्रति बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट होते हैं। कामी कामनाएं इनके अंदर बहुत ज़्यादा होती हैं। और सूर्य बारहवां होने पर कई कई बार ऐसे लोगों के जीवन में ऐसे योग समय बन जाता है कि पर स्त्रीगामी, जैसे लव मैरिज जैसी चीज़ें जीवन में होती हैं, या फिर दूसरे के स्त्री या पुरुष के साथ में संबंध बन जाते हैं जो कि अच्छा नहीं है। दोस्तों, पक्षियों को मारने वाले ऐसे व्यक्ति हो सकते हैं, यानी कि जीवों को जीव हत्या में प्रवृत्त ऐसे व्यक्ति हो सकते हैं, तो जो कि अच्छा नहीं है। और हृदय से काफ़ी कठोर ऐसे व्यक्ति हो सकते हैं, कठोर हृदय वाले ऐसे व्यक्ति होते हैं जिनके कि 12th house में सूर्य बैठा है। लेकिन यदि 12th house में सूर्य मेष राशिगत बैठा है या फिर वृष सिंह राशिगत बैठा है तो वहाँ पर ये सारी चीज़ें नहीं मिलती, अपितु सूर्य का कुछ अच्छा ही प्रभाव वहाँ पर मिलेगा। लेकिन अन्य राशियों में यदि बैठा है 12th house में तो वहाँ पर सूर्य का अच्छा प्रभाव नहीं होता, क्योंकि सूर्य जब वहाँ चले जाते हैं 12th house में तो ऐसे व्यक्तियों के अंदर मनोबल की बड़ी कमी हो जाती है, यानी कि मनोबल कम होने पर, कॉन्फिडेंस कम होने पर ऐसे व्यक्ति जो है अपने आप को, जो उनके अंदर टैलेंट होता है या फिर अच्छाई होती है, अच्छे गुण होते हैं, कार्य करने की शैली, कला, क्षमता, उसे जो है अच्छी तरीके से समाज के सामने नहीं रख पाते, परोस नहीं पाते, जिसके कारण जो है उनको जीवन में हानि, धन से संबंधित काफ़ी हानि उठानी पड़ती है, या जीवन में भाग्य अच्छी तरीके से काम नहीं करता। दूसरों के सेवक ऐसे व्यक्ति होते हैं, यानी कि दूसरों से संबंधित अपने जीवन में कार्य करते हैं। लेकिन मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि यहाँ पर जो है सूर्य के बारहवें होने से कॉन्फिडेंस की कमी जहाँ होती है वहीं भाग्य भी काफ़ी वीक हो जाता है। तो दोस्तों, यदि आप अपने जीवन में जिनके कि 12th house में सूर्य है और वो अपने जीवन में कोई व्यवसाय करना चाहते हैं, कोई बिजनेस करना चाहते हैं, तो दोस्तों आप यदि अपने नाम से बिजनेस को स्टार्ट करेंगे तो आपको जीवन में लाभ नहीं हो पाएगा, आप प्रोग्रेस नहीं कर पाओगे, आपका भाग्य काम नहीं करेगा और आप जो है अच्छा धन जीवन में नहीं कमा सकते। तो दोस्तों, यदि आपका बिजनेस यदि आप चाहते हैं ग्रो करें तो उसके लिए जो है जिन अपने परिवार में देख लें, पति पत्नी बेटी बेटा, जिसका भी सूर्य अच्छा हो उसके नाम से आप कार्य खोलें तो निश्चित रूप से आपको जो बहुत अच्छी प्रोग्रेस होगी, क्योंकि उस बच्चे के नाम से या उस पर्सन के नाम से खोलेंगे तो निश्चित उसके ग्रह उसमें काम करेंगे और उसको आपको जो भी धन प्राप्त होगा वो मानो आपका ही है। तो इस प्रकार से जो है आप जो है अपने बिजनेस को, कारोबार को चला सकते हैं। दोस्तों, ऐसे व्यक्ति जिनका कि बारहवें घर में सूर्य है तो ऐसे व्यक्ति भगवान के प्रति काफ़ी नाराज़ होते हैं और कथावाचक हो गए, ब्राह्मण हो गए, या फिर जो आध्यात्म के रूप में काम करते हैं, जो आध्यात्म से जुड़े ऐसे लोगों से ये लोग बहुत विरोध करते हैं, विरोधी होते हैं ऐसे लोगों के। तो आपसे मैं कहूँगा कि आपके लिए यही उपाय है कि ऐसे धर्मशास्त्र, कथावाचक, ब्राह्मण, अपने से बड़े बड़े बूढ़े धर्मशास्त्र, अपने धर्म के प्रति जो है आप सचेत रहिए, अपने धर्म को के विरोधी ना बने, तो जीवन में आपके लिए बहुत अच्छी अच्छाइयाँ और प्रोग्रेस आपको मिलेगी। जांग के रोगी ऐसे लोग होते हैं, जांग का रोगी मतलब कि जो इंद्रिय से संबंधित यानी कि सेक्सुअल कमज़ोर हो सकते हैं, चाहे वो स्त्री हो या पुरुष हो, उनको जो है इस रूप में जो है काफ़ी परेशानी, गुप्त रोग हो सकते हैं। साथ में आई साइड वीक होती है, सर दर्द का प्रॉब्लम या फिर पित्त से संबंधित पित्त से संबंधित रोग ऐसे व्यक्तियों के जीवन में बनते हैं। सो दोस्तों, इन सब के लिए आप जो है सूर्य की शांति करवा सकते हैं। सूर्य का वैदिक रूप से शांत करवाइए तो आपके लिए बहुत अच्छा अच्छा होगा। अधिक जानकारी के लिए आप हमें स्क्रीन पर दिए नंबर्स पर कॉल कर सकते हैं, अपॉइंटमेंट ले सकते हैं और उसके अकॉर्डिंग आपकी कुंडली की प्रेडिक्शन की जाएगी, आपको रिप्लाई किया जाएगा जो भी आपके क्वेश्चंस होंगे। दोस्तों, आत्मविश्वास की कमी ऐसे लोगों में होती है जिसके कारण जो है आगे बढ़ना बड़ा मुश्किल हो जाता है। ऐसे ऐसे लोगों को हमेशा योगाभ्यास, ध्यान, ओमकार का ध्यान और मेडिटेशन करना चाहिए। दोस्तों, सूर्य बारहवें होने से ऐसे व्यक्तियों के जो भाई होते हैं, उनसे जो छोटे होते हैं भाई बहन, वो अक्सर आपके सूर्य बारहवें होने से वो लोग फ़ायदा उठाते हैं, क्योंकि उनको वो सूर्य बहुत अच्छी प्रगति पर रखता है। और आप चेक कर सकते हैं कि जिनका सूर्य बारहवें होगा उनका जो छोटे होंगे उनसे वो ज़्यादा प्रोग्रेस में होंगे उनसे। तो ये सूर्य का बहुत बड़ा प्रभाव यहाँ पर देखने को मिलता है। सो दोस्तों, सूर्य ट्वेल्थ में होने से आपको बहुत सारी परेशानियाँ हेल्थ से संबंधित और काफ़ी परेशानी यानी संबंधित प्रोग्रेस से संबंधित या फिर व्यवसाय से संबंधित इस तरह की परेशानियां आ सकती है। सो इसके लिए अधिक जानकारी के लिए आपको आप जो है हमें कॉल कीजिए, अपॉइंटमेंट लीजिए। सो दोस्तों, अधिक अधिक जानकारी के लिए आप मिलिए और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के जरिए। तब तक के लिए जय Shri Krishna। Thanks for watching this video. जय श्री कृष्णा।